नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Digital Tyari में। मैं सौरभ भारती आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, प्लेटफॉर्म बुक के हमारा सॉल्यूशन चल रहा था और उसी कड़ी में आज हमारे सामने है 12/4/2016 को शिफ्ट 3 में जो पेपर आयोजित किया था वो। तो इस सीरीज़ ऑलमोस्ट खत्म होने की कगार पर है, आप लोग इसको रेगुलरली वॉच कर ले हैं। इस सभी के लिए आपका आभार मैं व्यक्त करता हूँ। इसी तरह से आप चलते रहिए। अभी नेक्स्ट जो हम करेंगे RAILWAY GROUP - D के जो पेपर हुए 2018 में, हम उसको भी जल्दी से सॉल्यूशन उसका लेकर आने वाले हैं। तो लगातार आप चैनल से जुड़े हुए रहिए, रोज़ इसे देखिए, कम से कम एक से दो बार आप इसे आराम से सुनिए, ऑब्जर्व करिए, चीज़ें आपको याद रहेंगी दोस्तों। जब पेपर आता है कई बार क्वेश्चन रिपीट हो जाता है, तो कम समय में हमें जानकारी प्राप्त करने का ये एक अच्छा मेथड है, इससे हम बहुत लाभान्वित हो सकते हैं। तो आइए शुरू करें दोस्तों। पहला क्वेश्चन जो है सामने, प्रख्यात टेनिस खिलाड़ी स्टेफी ग्राफ निम्न में से किस देश की निवासी है? देखिए, Steffi Graf one of the legend कही जाती है टेनिस की, जर्मनी के खिलाड़ी थे। इनके जो शॉट होते थे बहुत पावरफुल माने जाते थे। बाईफोकल लेंस का आविष्कार किसने किया था? देखिए, बाईफोकल लेंस, द्विफोकसीय लेंस, जिसमें मायोपिया और हाइपरमेट्रोपिया दोनों का उपचार पॉसिबल हो सके, ये बेंजामिन फ्रैंकलिन ने किया था। बेंजामिन फ्रैंकलिन ही वो व्यक्ति थे जिन्होंने सबसे पैसे, सबसे पहले विद्युत को खोजा था। फीफा का वर्तमान अध्यक्ष कौन है? हालांकि दोस्तों ये क्वेश्चन 2016 का है, परंतु ये अभी भी फीफा के अध्यक्ष हैं। आज 2020 चल रहा है, पर अभी भी गियानो इन्फेंटिनो जो है ये फीफा, जो फुटबॉल की सबसे बड़ी संस्था है विश्व फुटबॉल की, उसके अध्यक्ष हैं। जब जो दो पदार्थ एक दूसरे में घुलते नहीं है और सॉल्यूशन नहीं बनाते हैं तो क्या कहते हैं? देखिए, इसे फिर अमिश्रणीय, इमिसिबल कहा जाता है। आपने कई बार देखा होगा, जैसे पानी है, है ना, और पानी के अंदर आप तेल डाल दीजिए, वो एक दूसरे में मिलेंगे नहीं, तेल हमेशा उसके ऊपर तैरता रहता है, तो उसको अपन इमिसिबल सॉल्यूशन कहेंगे या अमिश्रणीय सॉल्यूशन कह सकते हैं। किस खेल का योकोजुना रैंक उच्चतम है? सुमो रेसलिंग के बारे में आपने सुना होगा, जापान की बड़ी प्रसिद्ध कुश्ती है सुमो रेसलिंग, जिसके अंदर बहुत ही वजनदार होना पड़ता है, बॉडी बिल्डिंग नहीं, वजनदार आप हैं, जितने ज़्यादा आप वजनदार हैं उतना ज़्यादा आप यहाँ पर जीत सकते हैं। स्वतंत्रता के समय भारत में कितने रजवाड़े थे? तो देखिए, कहीं पे पाँच सौ बासठ, पाँच सौ पैंसठ, दोनों ही आंकड़े सही है, ठीक है। तो यहाँ 565 है तो अपन इसको ये कर लेंगे। स्वतंत्रता के समय इतनी सारी छोटी बड़ी रियासतें थी और इनको भारत में मिलाने के लिए सबसे बड़ा प्रयास जो किया था वो सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किया था, इसीलिए हम उसे भा-, उन्हें भारत का लौह पुरुष भी कहते हैं। ओजोन सतह का संरक्षण संबंधी दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए, 16 सितंबर को जो है प्रति वर्ष वो ओजोन सतह का संरक्षण संबंधी दिवस मनाया जाता है। 4 जुलाई जो है इस दिन अमेरिका का स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है, यूएसए है ना, उसका स्वतंत्रता दिवस 4 जुलाई को मनाया जाता है। जनवरी 23 को सुभाष चंद्र बोस की जयंती मनाई जाती है, सुभाष चंद्र बोस का जन्म हुआ था। 1 मई को मजदूर दिवस मनाया जाता है। किस राजा की कहानी मुद्रा राक्षस नाटक का विषय है? देखिए, मुद्रा राक्षस जो लिखा था, मुद्रा राक्षस।
इसके लेखक थे विशाख दत्त। कौन थे? विशाख दत्त। बात समझ रहे? ये इन्होंने पांचवी शताब्दी के आसपास लिखा था, परंतु मुद्रा राक्षस की जो कहानी है वो चंद्रगुप्त मौर्य की है, जो लगभग लगभग एक हजार साल पहले इनसे हो चुके थे। निम्न में से किस ग्रह का आकार पृथ्वी के आकार के निकट है? देखिए पृथ्वी का और शुक्र ग्रह का आकार एक जैसा है। शुक्र को अंग्रेजी में वीनस ग्रह के नाम से जाना जाता है, रोमन देवता था, देवता थी ये वीनस, उन्हीं के नाम पर है। तो शुक्र ग्रह पृथ्वी के बिल्कुल निकट है। अहमदनगर की किस रानी ने बादशाह अकबर का विरोध किया था? देखिए अहमदनगर की उस समय शासिका थी चांद बीबी। अकबर इनके राज्य को जबरदस्ती हड़पना चाहता था, वो इनसे संधि का दबाव डाल रहा था, परंतु इन्होंने हथियार उठाकर अकबर का विरोध किया था। हवा महल का निर्माण किसने करवाया था? हवा महल का निर्माण सवाई प्रताप सिंह ने करवाया था। सवाई प्रताप सिंह स्वयं बहुत ज्यादा आप समझें कि वास्तुशास्त्र के और कला के ये अनुरागी थे। इन्होंने अपने दरबार के अंदर कई सारे कलाकारों को संरक्षण दिया था। भारतीय संविधान की किस अनुसूची में राज्य और संघ क्षेत्रों की सूची दी गई है? तो देखिए हमारे पास आज के संविधान में टोटल कितनी बारह अनुसूचियां हैं, उसमें से जो पहली अनुसूची है उसके अंदर भारत के राज्य क्षेत्र का वर्णन किया गया है, अर्थात कितने राज्य होंगे, कितने केंद्र शासित प्रदेश होंगे, पहली अनुसूची में लिखा है। चाकू किसका उदाहरण है? देखो दोस्तों ये बिल्कुल ही इसको आप कह सकते हैं सिविल इंजीनियरिंग टाइप का ये सवाल है। देखो लीवर क्या होता है? लीवर होता है इस प्रकार से आप जब किसी को आगे पीछे खींच कर, है ना, जैसे गाड़ी का गियर होता है वो लीवर है। इंक्लाइंड प्लेन, ये जब आप किसी इस प्रकार का आप जो ये सतह बनाते हैं, ढला ढालू सतह बनाते हैं, वो इंक्लाइंड प्लेन कहलाती है। पुली, पुली आप जब कभी भी इस प्रकार का कोई गोल बनाते हैं और दोनों तरफ से आप इसे खींच सकते हैं, कुओं के ऊपर पानी खींचने के लिए लगी होती थी, वो पुली कहलाती। औजार वगैरह जो होते हैं ना, उन्हें कहा जाता है वेज। तो यहाँ पर चाकू जो है ये एक प्रकार का औजार है, इसलिए अपन को इसको वेज कहना पड़ेगा। नेक्स्ट देखिए यूएफओ क्या है? यूएफओ को देखिए कहा जाता है अनआइडेंटिफाइड फ्लाइंग ऑब्जेक्ट। बेसिकली अंतरिक्ष के अंदर कई बार ऐसा माना जाता है कि दूसरे ग्रहों से आने वाले प्राणी जो है हमारे यहाँ पर इस प्रकार के फ्लाइंग ऑब्जेक्ट्स या आप इसको अंतरिक्ष यान कह सकते हैं, वायुयान कह सकते हैं, लेकर कई बार दुनिया में स्पॉट किए गए हैं, ऐसा लोग मानते हैं। इन्हें ही यूएफओ कहा जाता है। मोबाइल फ़ोन का आविष्कार किसने किया था? देखिए मोबाइल फ़ोन के आविष्कार का श्रेय जाता है मार्टिन कूपर को। सबसे पहले इन्होंने ही जो है मोबाइल फ़ोन की तकनीक का, ये वायरलेस तकनीक का प्रयोग करके फ़ोन पर एक दूसरे से बातचीत की थी। अब तक कितने अंतरिक्ष यात्री चांद की सैर कर चुके हैं? तो देखिए नील आर्मस्ट्रॉन्ग और उनके बाद में लगभग टोटल बारह जने जो है, बारह मनुष्य चांद की धरती पर कदम रख चुके हैं। निम्न में से कौन सा विकल्प एक पृष्ठ पर मुद्रित प्रति इंच पिक्सलों की संख्या का द्योतक है? द्योतक है। पिक्सल होते हैं ना, पिक्सल आजकल तो अपन जो स्क्रीन लेके आते हैं उसमें जितने ज़्यादा पिक्सल्स होंगे उतनी ही ज़्यादा आपको वो चीज़ क्लियर दिखेगी, तो उसको अपन रेजोल्यूशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? रेजोल्यूशन। नंबर ऑफ पिक्सल यानी कि एक बाई एक इंच बाई एक इंच, ये एक इंच बाई एक इंच की जो ये स्क्रीन होती है, इसमें टोटल नंबर ऑफ जितने पिक्सल्स होते हैं, एक ये पिक्सल होता है, ठीक है, उतनी ही स्क्रीन अपन को क्लियर दिखती है। निम्नलिखित में से रीढ़ की हड्डी वाला जीव कौन सा है? कीवी, ऑब्वियसली बात है, कीवी एक पक्षी है, बड़ा पक्षी है, इसमें रीढ़ की हड्डी होती है। स्पॉन्स, स्टार मछली और थ्रेड वर्म, इनमें रीढ़ की हड्डी नहीं होती है। से हिम नदी ग्लेशियर बनती है। देखो इसने हिम नदी लिख दिया है, टेक्निकली इसको हिम नद लिखना चाहिए था, ये हिम नदी नहीं होता है, हिम नद होता है, ग्लेशियर ठीक है। जब कभी भी पहाड़ों पर लगातार मोटी बर्फ की परत जमती रहती है, एक बड़े पहाड़ जैसे पर्वत बर्फ के पहाड़ बन जाते हैं, उन्हें अपन ग्लेशियर बोलते हैं। प्लासी का युद्ध किसके नेतृत्व में लड़ा गया था? तो देखिए अठारह सॉरी सत्रह सौ सत्तावन में जब प्लासी का युद्ध लड़ा गया था तो अंग्रेजों का कप्तान था रॉबर्ट क्लाइव और बंगाल की सेना का नवाब था सिराजुद्दौला। मार्टिन क्रो, जिनका हाल ही में निधन हुआ, वे किस देश के पूर्व कप्तान थे? मार्टिन क्रो बड़े फेमस खिलाड़ी हैं, ओपनिंग बैट्समैन थे न्यूजीलैंड के, न्यूजीलैंड की कप्तानी भी इन्होंने करी है। बैंडेड का आविष्कार किसने किया था? तो देखिए बैंडेड के आविष्कार का श्रेय जाता है अर्ल डिक्सन को। नेक्स्ट देखते हैं, पीडीए का विस्तार क्या है? पीडीए, पीडीए होता है पर्सनल डिजिटल असिस्टेंट। आप अपने फोन को आप पीडीए बोल सकते हैं, आपका डिजिटल असिस्टेंट है, आप इसके अंदर अपने डॉक्यूमेंट, फोटोग्राफ्स, कई सारी चीजें सेव रख सकते हैं। डॉक्टरों द्वारा ठोस वस्तुओं को भेदने एवं हाइड्रो हवाई अड्डों में किस तरंग का प्रयोग किया जाता है? देखिए इसके लिए एक्सरे का प्रयोग किया जाता है। हालांकि अपनी किताब जो है प्लेटफॉर्म वाली, उसके अंदर ये लिखा हुआ है कि आ, इसका कोई आंसर नहीं होगा, बट देखिए एक्सरे ठीक है, हालांकि हवाई अड्डों पर एक्सरे का भी प्रयोग होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स का भी प्रयोग होता है, बट मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे तो एक्सरे आपको पता ही है, वो हड्डियों का अपन एक्सरे करते हैं। जो हवाई अड्डों के ऊपर अगर आप जाएंगे तो आपको पता है आपको आपके सामान की जांच होती है, वो एक जगह आप उसमें कन्वेयर बेल्ट पे रख देते हो, पुलिस वाले जो है वो बाकायदा आपके सामान को स्क्रीन पर देखते हैं, उसका एक्सरे किया जाता है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से ये क्वेश्चन उसी से संबंधित था, इसलिए अपन यहाँ पे एक्सरे को सही मानेंगे। आधुनिक भारतीय नवजागृति, मॉडर्न इंडिया रेनेसां का जनक किसे माना जाता है? तो देखिए आधुनिक भारत का जनक, अतीत और वर्तमान के बीच का सेतु, ये सब राजा राम मोहन राय को कहा जाता है। इन्हीं के प्रयासों से भारत के अंदर वापस से सांस्कृतिक, सामाजिक और धार्मिक सुधार आंदोलन चलाए गए थे। नेक्स्ट देखें, कंप्यूटर की किस पीढ़ी में प्रोग्राम के लिए प्रोग्रामिंग के लिए यांत्रिक भाषा का प्रयोग किया गया था? तो देखिए सबसे पहली पहली बार जब हमने कंप्यूटर बनाने शुरू किए थे वहां पर मैकेनिकली प्रोग्रामिंग भाषा को टाइप किया जाता था, डिजिटल भाषा नहीं थी। क्विक सिल्वर अपन किसको कहते हैं? क्विक सिल्वर देखिए हम मरकरी को कहते हैं। मरकरी आपने देखा होगा, पारा, आ, तरल अवस्था पर होता है और एकदम चांदी की तरह चमकता है, इसलिए इसे क्विक सिल्वर कहा जाता है। दिल्ली पुलिस आयुक्त बी एस बस्सी की जगह किन्हें नियुक्त किया गया है? थोड़ा पुराना क्वेश्चन है 2016 का, उस समय नई नई नियुक्ति हुई थी आलोक कुमार वर्मा की। मैग्नीशियम मिल्क का प्रयोग किस प्रकार किया जाता है? तो देखिए मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का प्रयोग जो है ये लैक्सेटिव के रूप में किया जाता है। पेट की कोई आपकी खराबी हो जाती है, एसिडिटी हो जाती है तो इसका प्रयोग करते हैं। विश्व में सबसे तेज जमीनी जानवर कौन सा है? तो भाई सबसे तेज दौड़ने वाला जानवर या तेज जमीनी जानवर कौन है? चीता। लगभग 60 मील प्रति घंटा की रफ्तार ये पकड़ लेता है। चीन की विशाल दीवार के निर्माण का श्रेय किसे जाता है? देखिए पहली शताब्दी के अंदर चीन के अंदर चिंग राजवंश का शासन था, क्विन she Huang उसका शासन था। उसने चीन की दीवार का निर्माण बना करवाना शुरू किया था। अगले आने वाले लगभग लगभग 200 सालों तक इसका निर्माण लगातार चलता रहा। गर्म शीशे को धीमे धीमे ठंडा करने की प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं? इसे एनिलिंग कहते हैं। अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान रखना। आपने देखा होगा कभी कांच के बर्तन बनाने के लिए जैसे वो सिलिक आ, सिलिका होता है, ऐसा ही ओटू, उसको गर्म किया जाता है। गर्म करने के बाद एकदम लाल हो जाता है, उसको फिर वो किसी भी तरह से मोड़ कर तरह तरह के कांच के बर्तन बनाते हैं। इस प्रक्रिया को एनिलिंग कहा जाता है। फिर इसे धीरे धीरे ठंडा किया जाता है। कौन सा अंतरिक्ष यात्री अंतरिक्ष केंद्र में 340 दिन बिताकर धरती पर लौटा है? तो नासा के एस्ट्रोनॉट है स्कॉट केली, जिन्होंने अंतरिक्ष में सर्वाधिक 340 दिन बिताकर रिकॉर्ड कायम किया है। उस वास्तुकार का नाम बताइए जिसने नई दिल्ली को डिजाइन किया। देखिए दिल्ली को डिजाइन करने का श्रेय जाता है सर एडविन लुटियंस को, है ना। कई कई बार आपने देखा होगा ये राष्ट्रपति भवन का जो डिजाइन है, संसद भवन का डिजाइन जो है वो भी इन्होंने एडविन लुटियन ने ही तैयार किया था। इसीलिए राष्ट्रपति भवन, ये प्रधान प्रधानमंत्री आवास और इसके आसपास का जो क्षेत्र है इसे लुटियंस दिल्ली भी कहा जाता है। कोयना बांध किस राज्य में स्थित है? तो देखिए कोयना जो है ना ये गोदावरी की सहायक नदी है। गोदावरी की सहायक नदियों में आता है कोयना, तुंगभद्रा और भीमा। कोयना, तुंगभद्रा और भीमा, ये तीनों नदियां किसकी सहायक नदियां दोस्तों? ये गोदावरी की सहायक नदियां हैं। कोयना नदी महाराष्ट्र से आती है और महाराष्ट्र में ही इस नदी के ऊपर कोयना बांध बना हुआ है। फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? बड़ा फेमस है क्वेश्चन। फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान दोस्तों ये उत्तराखंड राज्य में स्थित है। इसके अलावा देखो एक साइलेंट वैली, साइलेंट वैली राष्ट्रीय उद्यान भी है, शांत घाटी साइलेंट वैली, ये केरल में स्थित है। कभी पूछ ले साइलेंट वैली कहाँ है, तो ये केरल में है। ऑस्ट्रेलियन ग्रांड प्री 2015 का विजेता कौन है? तो देखिए लुइस हैमिल्टन जो है बड़े फेमस फार्मूला वन ड्राइवर हैं। जैसे भारत के नारायण कार्तिकेयन है, वैसे ही विश्व में नंबर एक formula one driver Lewis Hamilton जो है उन्होंने 2015 में ऑस्ट्रेलियन ग्रैंड प्री जीती थी। तो दोस्तों ये है आज का हमारा पेपर। आई होप आपको काफ़ी सारी नई नई जानकारी मिली होंगी। चैनल के साथ जुड़े हुए रहिए। कोई भी कोई प्रश्न होता है, कोई आप पूछना चाहते हैं तो ज़रूर आप मुझे कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं, मैं आपको ज़रूर आंसर करूंगा। इस लेक्चर में दोस्तों इतना ही, मिलते हैं फिर से नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।
Please like, share, subscribe Digital Tyari.